बहन का दावा, छह महीने पहले स्कूटी में मारी थी टक्कर, पंद्रह दिन अस्पताल में रहना पड़ा। सुल्तानपुरी अंजलि की मौत के मामले में रोज नए खुलासे हो रहे हैं। अंजलि की बहन और मौसी ने मीडिया के सामने चौंकाने वाला खुलासा करते हुए बताया कि करीब छह महीने पहले भी अंजलि को मारने की कोशिश की गई थी। उनकी स्कूटी को जोरदार टक्कर मारी गई थी। हादसे में अंजलि की जान बच गई थी, लेकिन गंभीर चोटें आई थीं। उनका सिर फट गया था और बेहोश हो गई थी। वह करीब पंद्रह दिन तक अस्पताल में रहीं, मगर इस बार अंजलि को मार दिया गया। अंजलि की मौत पर परिवार के ये दावे जांच का विषय हैं। सुल्तानपुरी संदिग्ध एक्सीडेंट केस में हर दिन दावों और फुटेज से नए मोड़ सामने आ रहे हैं। बावजूद इसके एक सच को छिपाने के लिए हर दिन झूठ सामने आ रहे हैं। हैवानियत के छठे दिन पुलिस के सामने अब नई जानकारी आई है कि उस कार में चार लोग थे, जबकि एफआईआर के अनुसार उस रात कार में पांच लोग बैठे थे। इससे पहले गुरुवार को दिल्ली पुलिस के स्पेशल सीपी सागर प्रीत हुडिया ने बताया था कि घटना में पांच नहीं बल्कि सात आरोपी हैं। आरोपियों ने कहा था कि कार दीपक चला रहा था, जबकि जांच में सामने आया अंजलि को न्याय चाहिए। हर दिन नया खुलासा। अब नई जानकारी आई है कि उस कार में चार लोग ही थे। एफआईआर के अनुसार उस रात पांच लोग थे कार में। पुलिस की भूमिका को लेकर चल रही है इंटरनल इंक्वायरी है कि कार अमित चला रहा था। आरोपियों ने कहा कि उन्हें नहीं पता था कि कार में कोई फंसा हुआ है, क्योंकि कार का म्यूजिक तेज था और शीशे बंद थे। जांच में पाया गया कि म्यूजिक नहीं बज रहा था। आरोपियों ने कहा है कि हादसे के बाद वो डर गए थे, इसलिए घर भाग गए थे, लेकिन वो घटना के बाद से वारदात को छिपाने की पूरी कोशिश कर रहे थे और अंजलि को इंसाफ देने की मांग जारी है। कार में बैठे बैठे इसकी प्लानिंग कर रहे थे। आरोपी आशुतोष और अंकुश को सब पता था, लेकिन उन्होंने शुरुआत में कहा कि हमें कुछ पता नहीं है। एक जनवरी की सुबह घटना की जानकारी सार्वजनिक होने के कुछ घंटे बाद ही दिल्ली पुलिस ने आधिकारिक बयान में इसे हादसा बताया था और कार में सवार पांच लोगों की गिरफ्तारी की जानकारी दी थी। अब पुलिस का कहना है कि पांच नहीं सात आरोपी हैं। शुरुआत में कहा गया था कि घटना का सीसीटीवी फुटेज या कोई गवाह मौजूद नहीं है, लेकिन मंगलवार को अंजलि की सहेली निधि सामने आई।